आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा ऐलेटरेशन की ऐलेटरेशन एक figure of speech है जिसे हिंदी में बोलते हैं अनुप्रास जिसमें same sound repeat होता है गौर करना मैंने क्या बोला? Same sound repeat होता है जरूरी नहीं है same letter repeat हो same sound भी होगा तब भी वह ऐलेटरेशन कहलाएगा शर्ते हैं आग पर कुछ पहली यह कि ऐलेटरेशन में sound repeat होता है letters repeat नहीं होते जरूरी नहीं है कि ऐलेटरेटरेव words एक साथ ही होने चाहिए उन words के बीच में दूसरे words भी आ सकते हैं क्योंकि ऐलेटरेशन को लेकर बहुत सारे misconceptions हैं जिनको मैं clear कर देता हूँ पहला तो जरूरी नहीं है कि ऐलेटरेशन में words sequence से हो words के बीच में words भी आ सकते हैं दूसरा इसमें sounds जरूरी है ना कि letters जैसे कि crooks conspire with a kind king अब यहाँ पर crooks conspire with a kind king यह ऐलेटरेशन है यहाँ पर k word भी वैसा ही sound हो रहा है जैसे कि crooks तो letters का repetition नहीं है लेकिन sound का repetition है तो यह alletration है अब confusion यहाँ पर क्या होती है confusion यहाँ पर होती है कि alletration के कुछ करीबी रिष्टदार है consonants और assonance यह दो करीबी रिष्टदार है यह भी कुछ कुछ alletration जैसे ही लगते हैं लेकिन थोड़ा सा difference होता है इनमें ध्यान देना मैं क्या बता रहा हूँ consonants में a truck full of unlucky ducks अब इस पूरे sentence में same sound repeat हो रहा है इस पूरे sentence में u c k u c k u c k तो sound तो repeat हुआ है लेकिन बीच में और alletration के नियम क्या था first letter होगा और stressed letter होगा यह बीच में है और ध्यान देना consonant है k consonant है consonant sound है तो यह क्या है consonants अब ऐसा ही कुछ होता है assonance बीच में आता है लेकिन vowel repeat होता है वो भी शब्द के बीचो बीच जैसे she seems to beam rays of sunshine with her eyes of green तो यहाँ पर seam, beam, green तो यह बीच में vowel repeat हुए है तो यह क्या है assonance उमीद करता हूँ आपको alletration, consonants और assonance में फर्क पता चल गया होगा जरूरी नहीं है कि alletration सिर्फ poetry में follow हो prose में भी होता है यहाँ तक कि super heroes के नामों में भी use होता है अब writers इसका use क्यों करते हैं अपनी writing की खुबसूरती बढ़ाने के लिए feeling डालने के लिए और अपनी writing को musical बनाने के लिए बहुत ही famous और जरूरी figure of speech है जरूरी बात तो यह है कि इसको समझा कैसे आपने alletration में letters repeat नहीं होते बलकि sound repeat होता है याद रखना